श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा का हमारे दैनिक जीवन में विशेष महत्व होता है, क्योंकि चंद्रमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज के जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं। जैसे चंद्रमा एक जैसा नहीं होता, हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता। तो आइए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं। दोस्तों, इस दिन चंद्रमा आपको बहुत ही शुभ फल देने वाले हैं। आपका मन शांत रहेगा, प्रसन्न रहेगा, आप टेंशन फ्री रहोगे। जोश और उत्साह सुबह से ही आपके अंदर देखने वाला होगा। इस दिन खास करके स्त्री और आपके ससुराल पक्ष से लाभ होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी। इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे। आपका लाइफ पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा। इस समय में आप अपनी जन्मभूमि से और विदेश से दोनों ओर से धन कमा सकते हो। इस समय में आपकी आर्थिक स्थिति काफी मजबूत रहेगी। इस समय में आपको धन कमाने के नए-नए जरिए भी मिल सकते हैं। अगर आप बिजनेस करते हैं और वो बिजनेस पार्टनरशिप में है तो वहां भी आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। इस समय में आप कला के क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करोगे। Jyotish विद्या, आध्यात्म जैसी चीजों में आपकी रुचि ज्यादा होगी। इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी और आपकी बुद्धि तीव्र गति से काम करेगी। आप इस दिन कुछ नया सोचोगे, अपने काम को आगे बढ़ाओगे और इस वजह से आपकी डेली की इनकम भी बढ़ेगी। अगर पर्सनल लाइफ की बात करते हैं, लव लाइफ की बात करते हैं, तो इस समय में लव लाइफ और बेहतर बनने वाली है। अपने पार्टनर के साथ समय बिताना आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। मौज मस्ती भरा, प्रसन्नता व आनंद से भरा दिन रहेगा। ग्रह नक्षत्र आपको आज पूरा सहयोग करेंगे, तो आपके प्रेम जीवन में आगे बढ़ने के लिए, नए कदम आगे बढ़ाने के लिए, पुरानी तकरार मिटाने के लिए और नए रिश्ते बनाने के लिए हर तरह से ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। मैरिड लाइफ भी इस समय में बेहतरीन रहेगी। अपने परिवार को खुश करें और आपके अपनों को थोड़ा ज्यादा समय दे। ये वक्त कहीं घूमने फिरने के लिए, एंजॉय करने के लिए काफी अच्छा रहेगा। यात्राएं करने के लिए भी समय हर तरह से अनुकूल है। अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स इस समय में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। आपके लिए समय बेहतरीन रहेगा, कंसंट्रेशन अच्छी रहेगी। ये समय जमकर पढ़ाई करने का है। अच्छे समय का पूरा लाभ जरूर उठाए, अपने टारगेट सेट करें और उस ओर पूरी लगन से बढ़े, कामयाबी मिलकर ही रहेगी। अगर स्वास्थ्य की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो इस समय में आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। मानसिक परेशानियां नहीं रहेगी। अच्छे स्वास्थ्य के लिए अच्छा रूटीन बनाएं और उस पर चले ताकि आप हमेशा फिट रह सके। अपने स्वास्थ्य के अनुसार अच्छा डाइट प्लान बनाएं और उसे अच्छे से निभाएं। योगा करें, प्राणायाम करें, सुबह टहलने जरूर जाएं। बीमारी आपसे दूर ही रहेगी। इस दिन आपके लिए सफेद रंग का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और छह अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा।